नमस्कार, आप देख रहे हैं deshrojana जयप्रकाश के साथ। हम लोग मौजूद हैं prithla Vidhan sabha में और मैं आपको बता दूं साथ में हैं सुखबीर मलेरना, चर्चित चेहरा, 36 साल का करियर राजनीतिक भाजपा पार्टी के साथ। prithla Vidhan sabha की जो टिकट है, कहीं उसके दावेदार थे 5 से 6 prithla Vidhan sabha के वासी, उनकी टिकट काट करके पंडित टेकचंद शर्मा जो पूर्व के विधायक हैं prithla से बसपा पार्टी को, उनको दे दी गई। कहीं ना कहीं रोष कार्यकर्ताओं में देखा जा रहा है। एक बड़ी जनसभा सुखबीर मलेरना जी के द्वारा आज बुलाई गई है। जानेंगे सुखबीर मलेरना जी से, चुनाव की तैयारी भी निर्दलीय तौर पर वो कर रहे हैं prithla Vidhan sabha से। सुखबीर जी नमस्कार।
नमस्कार जी, नमस्कार
सुखबीर जी, आज बड़ी जनसभा आपने बुलाई,
जी।
क्या फैसला रहा, कितने नाराज हैं भाजपा पार्टी से, समर्थन करेंगे या चुनाव लड़ेंगे?
देखो, हाई कमान ने यदि सम्मान नहीं दिया और कमेटी ने को संतुष्ट नहीं कर पाए तो हम चुनाव लड़ेंगे। ऐसा यदि कमेटी निर्णय करेगी तो। कमेटी ने अभी यही निर्णय किया है, यदि हाई कमान दो दिन या तीन दिन के अंदर अंदर इसमें चेंजिंग लाती है, कोई भी कमेटी को संतुष्टि करती है तो ठीक है, और नहीं तो हम चुनाव के लिए पाँच दिन बाद नामांकन भर देंगे।
निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे या किसी पार्टी से चुनाव लड़ेंगे?
नहीं, कोई दल नहीं पकड़ेंगे, लड़ेंगे तो निर्दलीय ही लड़ेंगे, क्योंकि किसी दल से विचार ही नहीं मिलते।
अच्छा, कहाँ चूक रह गई? 36 साल का करियर आपका भाजपा पार्टी में रहा, क्या कार्यकर्ता पर विश्वास नहीं था या फिर और भी कार्यकर्ता इस लाइन में लगे हुए थे उन पर भी विश्वास नहीं था?
देखो, मैं ये कहूँ कि चूक कहाँ रह गई, ये तो वो लोग बता सकते हैं कि मेरे अंदर कहाँ चूक है। सबसे बड़ी बात तो मेरे पे दिखावा नहीं करना आता। ये मेरी, मैं पहले से ही ना विचार और जिस माहौल में मैं रहा हूँ, संघ से मैं निकल कर के आया हूँ, संघ का एक स्वयंसेवक हूँ, ये बहुत बहुत बड़ी बात है मेरे लिए, और उसी विचार से मैं जुड़ा हुआ हूँ। तो वहाँ पे एक तो दिखावा बिल्कुल भी नहीं होता। ये बीस लोग इकट्ठे करेंगे और उसकी न्यूज़ बना के डालेंगे कि पाँच सौ लोग बुलाए हैं। कुछ लोग विधानसभा से बाहर के लोगों को बुला करके ये सब काम कराएंगे। मैंने देखा था अभी जो अपने यहाँ से प्रत्याशी हैं या और भी मैं कई नेता ऐसे हैं जो बाहर के लोगों को ज़्यादा बुलाते हैं हर कार्यक्रमों में। मैंने आज तक कभी भी बाहर के लोगों के लिए आह्वान नहीं किया, मैंने विधानसभा का ही आह्वान किया जब भी किया। और यहाँ पे समस्त समाज का मेरे ऊपर बहुत बड़ी असीम कृपा है कि एक छोटे से मैसेज पर, क्योंकि कल ही योजना बनी थी, आज इतनी बड़ी सभा हो गई, तो आप समझ सकते हैं कि इतने लोगों को फ़ोन भी नहीं किया जा सकता। तो एक मैसेज छोड़ा था, व्हाट्सएप मैसेज, सिर्फ बीस से तीस लोग जो बुज़ुर्ग लोग हैं जिनके पास छोटे फ़ोन रखते हैं, उन लोगों को हमने ज़रूर फ़ोन किया। तो समस्त समाज जो यहाँ आया, हज़ारों की संख्या थी। मौसम की वजह से नहीं तो यहाँ लगभग लगभग पाँच से दस हज़ार तक की संख्या जाती।
सुखबीर मलेरना जी, 2019 में भी आपने विधानसभा की टिकट मांगी, उस समय भी आपकी टिकट आपको नहीं मिली, भाजपा के समर्पित कार्यकर्ता सोनपाल छोकर उनको दे दी गई।
जी। जी।
अभी आपने जनसभा की है, कल विधायक नयनपाल रावत करेंगे और इतवार को दीपक डागर कर रहे हैं। क्या कार्यकर्ताओं के ना होने से क्या prithla Vidhan sabha में कमल खिलेगा?
देखो, यदि यही हिसाब रहा तो कमल खिलना बड़ा मुश्किल है। और अब की बार तो सभी कार्यकर्ताओं ने ये बड़ी खुशी की लहर थी और उन्होंने संकल्प भी लिया था कि हम कमल खिलाएंगे यदि हमारे ही बीच की कड़ी को किसी को टिकट दी जाती है तो। परंतु ऐसा नहीं हुआ और ऐसे व्यक्ति को टिकट दी जो दिन रात पार्टी को गालियां देता है, पार्टी को भ्रष्टाचारी बताता है और पार्टी को धमकी देता है कि टिकट नहीं दोगे तो मैं कांग्रेस से लड़ लूँगा, मैं इनेलो से लड़ लूँगा और मैं जेजेपी से लड़ लूँगा। और सबसे बड़ी बात है कि उनको खुद को नहीं पता कि वो किस पार्टी में है। फिर भी हाईकमान के लिए मैं अचंभित हूँ, उन्होंने किस नज़रिए से, किस अंदाज से उनको टिकट दिया है, ये चीज़ तो मैं भी नहीं जानता, ना मैं कह सकता हूँ इस बारे में। परंतु मैं ये ज़रूर कहूँगा कि जो अनदेखी कार्यकर्ताओं की की है, देखो कार्यकर्ताओं से राय शुमारी होती है, यानी कार्यकर्ताओं से पूछा जाता है, उस राय शुमारी में क्या उसका नाम था, क्या भाजपा के पैनल में नाम था, सिर्फ एक मनोहर लाल जी की पैनल में उनका नाम था तो वही फाइनल हो गए। तो ये बात तो हमेशा एक चिंतन का विषय है पार्टी के लिए कि ऐसे कार्यकर्ता को तो टिकट दे जिसके साथ, जिनको पार्टी की रचना के बारे में नहीं पता, शक्ति केंद्र कितने हैं नहीं पता, बस हमारी जो चुनावी रणनीति है उनके बारे में नहीं जानते, यहाँ तक हमारे जो मोर्चे हैं, प्रकोष्ठ हैं, किसी के नाम तलक नहीं जानते। यानी कि भाजपा के कार्यकर्ता से आज तक भी कोई जुड़ाव नहीं है। अब उन्होंने किस आधार पर उनको टिकट दिया है ये तो भाजपा का शीर्ष नेतृत्व भी जानता है।
जो इतनी बड़ी जनसभा आपने बुलाई, लोगों ने क्या आपसे कहा इस पंचायत में कि निर्दलीय जाना चाहेंगे, चुनाव लड़ना चाहेंगे या फिर भाजपा को फिर से समर्थन करेंगे? क्योंकि भाजपा के कार्यकर्ता विजेंद्र नेहरा जी ने आज समर्थन दिया है टेकचंद शर्मा जी को।
हाँ, विजेंद्र जी ने समर्थन दिया है, अच्छी बात है, देना भी चाहिए। और मेरे से कुछ लोग कह रहे थे भाई आपने इसमें से फूल नहीं हटाया अभी, पोस्टर पे पीछे बैनर पे फूल लगा हुआ था, कमल का फूल। तो मैंने यही कहा कमल का फूल से प्रेरित हूँ पहले से ही और आज से नहीं बहुत लंबे समय से इस पे लकीर बैठा हुआ हूँ लकीर खींच करके। और इतने लंबे समय में यदि हमें आदत पड़ गई टेढ़ी लकीर खींचने की तो टेढ़ी खींचेगी, हम हमसे सीधे नहीं कर सकते क्योंकि वो रोज़ मर्रा की आदत में आ जाती है। परंतु सीधी बात यह है कि हमने पार्टी को छोड़ा नहीं है, ना पार्टी का कोई हमने वो किया। ठीक है, कैंडिडेट से भी हमारा कोई विरोध नहीं है, हमारा कैंडिडेट से कोई जाति उस पर या कोई रिश्तेदारी के नाते कोई भी हमारा उससे कोई दुश्मनी नहीं है। सिर्फ हमें तो हाई कमान से ये पूछना है कि जब ब्राह्मण कोटे में ही टिकट दी जा रही थी तो हमारे में कौन से कांटे लगे हुए थे और उसमें कौन से फूल बरस रहे थे जो हमें गालियों से नवाजा करता था, तो उसे ऐसे व्यक्ति को टिकट क्यों दी गई? मैं तो हाई कमान से कहना चाहता हूँ, हाई कमान से पूछना चाहता हूँ इस बारे में। अब इसमें हाई कमान क्या निर्णय लेगी वो हाई कमान जाने।
देखिए, हमारे साथ मौजूद थे सुखबीर मलेरना जी, जिन्होंने दावेदारी ठोक रखी थी prithla Vidhan sabha से विधायक पद की, और अब उनके बैनर में भी दिखा दूं, कहीं ना कहीं निराश तो हैं, लेकिन भाजपा पार्टी के समर्पित कार्यकर्ता रहे हैं। 36 साल का करियर भाजपा में उनका रहा है। बैनर पे भी कमल का फूल लगाया हुआ है। उन्होंने कहा है कि ना तो मैं भाजपा पार्टी छोड़ूंगा, ना ही भाजपा से पार्टी से निराश हूं, लेकिन जो कार्यकर्ताओं को टिकट ना दी गई, लंबे समय से जुड़े रहे, जिनको टिकट ना दी गई, जातिगत समीकरण से भी उनको साइड कर दिया गया, बाहरी नेता को यहाँ टिकट दे दी गई। तमाम विस्तार पर उनसे चर्चा हुई। अगली अपडेट के साथ हम जुड़ेंगे, तब तक के लिए आप देखते रहिए deshrojana जयप्रकाश के साथ।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें deshrojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।